हेलो दोस्तों मेरा हूल और मेरे पास है इंफिनिक्स स्मार्ट पॉर प्लस और आज की सुरू में जो है इसका चार्जिंग टेस्ट और हीटिंग टेस्ट भी करूंगा चार्ज होते वक्त यह हीट होता है या नहीं होता है इस पॉन में अगर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बेल आइकन को पेस करके और पे क्लिक जीए क्योंकि मैं इसी तरीकी के इंट्रेस्टिंग वीडियो लाते रहता हूं और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दियेगा नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं तो फट फट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं without wasting time so let's go so friends यहाँ पर मैंने setup कर दिया है switch को on करता हूं जैसे ही light blink होता है यहाँ पर timer को भी on कर दूँगा तो यहाँ पर light bling हो गया है मैंने timer को भी on कर दिया है और हम सब भी जो है phone को switch on करके charge देते हैं तो मैं भी यहाँ पर जो है phone को switch on कर दूँगा जैसे यह 1% होता है उसके बाद देखेंगे इसका जो battery है वो कितना fast charge लेता है तो यहाँ पर आप देख पाएंगे phone 35% चार्ज हुआ है एक घंटा में temperature चिक करते है room temperature 35 है काफी गरम हो गया room दोपायर हो रहा है इस वज़ से और phone का temperature जो है 38-39 के आसपास है तो room temperature की साब से सही अगर मैं बूलूंगा तो है और charger का temperature जो है 46-48 के आसपास जो है चल जा रहा है तो guys यहाँ पर जो है 2 गंटा 5 मीट हो गया है मैं 5 मीट लेट हूँ और अब चिक करते है बैटरी कितना परसेंट चार्ज हो है तो यहाँ पर आप देख पाएंगे बैटरी हमारा चार्ज हो है 75% बतलब जो है 2 गंटे में 75% और temperature को चेक करते है room temperature 36 के आसपास है और 4 के temperature की बात करें तो 39, 40, 40 है रूप फोन का temperature और चार्जर का temperature की बात करें तो 45 या फिर 46 तो फ्रेंट्स यहाँ पर जो है 3 घंटा कम्प्लीट हो चुका है अब देखते हैं फोन हमारा कितना पसेंट चार्ज हुआ तो फ्रेंट्स 97% चार्ज हो है फोन 3 घंटा में और यहाँ पर temperature की बात करें तो room temperature है हमारा 36 काफी गरम है बेसिकली कोलकाता में काफी गरमी पड़ा है और फोन का temperature देखा जाए तो 38 के आसपास है मतलब यहाँ पर फोन जो है अब उतना जादा गरम नहीं हो रहा है और charger के temperature की बात करें तो charger भी यहाँ पर 42 के आसपास आ गया है जहाँ पर 44-46 चला गया था तो देखते हैं यहाँ पर जो है कितने देड में full charge होता है हमारा phone तो फ्रेंट्स यहाँ पर जो है phone को fully charge होने में 3 घंटा 18 मिनिट का समय लग गया आप यहाँ पर देख पाएंगे phone जो है 100% charge हो चुका है यह देख पाएंगे 100% charge हो चुका है तो basically 6000 मिलियों पर बैटरी को 0-100% charge करने में 3 घंटा 18 मिनिट समय लग जाता है और phone को मैंने on करके charge दिया था 10 watt का charger दिया गया है तो यहाँ पर इस पर से slow charge हो और यह phone 18 watt के fast charging को support नहीं करता है तो कोई फाइदा नहीं होगा यहाँ पर fast charger भाय करके आपको box के अंदर जो charger दिया गया उसी से charge करना पड़ेगा बागी temperature को चेक करते है room temperature यहाँ पर देख पाएंगे 36 के आसपास है और phone के temperature की बात करें तो 37 है फ्रेंट की तरफ भी जो आपको 37-38 देखने को मिल जाता है और charger के temperature की बात करें तो 40-41 जो है charger का temperature देखने मिलता है तो after all यहाँ पर जो है charging time थोड़ा सा जादा है battery भी जादा है 10 watt का charger है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा बाकि आप अपना खुद का opinion नीचे comment कर सकते है बाकि जो है वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीगा साथ है चैनल को सब्सक्काइब करके बेल आइकन को पेस्ट करके और पर क्लिक दीगा है अगले वीडियो में एक नए कॉंटेंट के साथ अपने लिए टाटा बाई बाई और यूं हसते रही है मुस्कुराते रही है और बने रिया आरजे टेकनिकल्स के साथ